ब्लाउज की बाजू के हम अस्तर लगाएंगे मशीन से, फिर उसके बाद हम ब्लाउज सिलेंगे। राधे राधे सभी को, कैसे हो आप सभी। नीचे किनारे पर हम सिलाई लगा लेंगे। नीचे हमारा अस्तर है, ऊपर से हमने कपड़ा रखा है और जहाँ जोड़ आया था वो हमने ऐसे रखा है ऊपर की साइड, जिससे कि हम पलटेंगे तो जोड़ हमारा अंदर की साइड चला जाएगा। अब इसे पलट कर एक सिलाई और लगा लेंगे ऊपर से। अब ऊपर की साइड से हम सिलाई लगाएंगे। कपड़े में झोल ना आए, एक सार करते रहें, या आप पिन भी लगा सकते हो। मैं डायरेक्ट कर रही हूँ। हो गया। अब हम एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ से कट कर लेंगे। जैसे जितना हमारा अस्तर काटा था हमने बाजू का, अस्तर की cutting हमारी एकदम सही है। ये हमारी बाजू बन गई है, अस्तर लग गया। अब ये खाली खाली लग रही है थोड़ी, मैंने सोचा लेस लगा देते हैं। हमारी बाजू रेडी हो गई और हमारे ब्लाउज के आगे वाले पल्ले भी रेडी हो गए और पीछे वाला भी रेडी हो गया। उसकी वीडियो आपके पास जा चुकी हैं। अब इनको हम शोल्डर को ज्वाइन करेंगे, कंधों को।
अस्तर को देखें दोनों साइड से, अस्तरों को बराबर रखकर सिलाई करेंगे। इधर साइड से भी ऐसे ही करेंगे और डबल हम सिलाई कर लेंगे। अभी हम बाजू ज्वाइन करेंगे, आगे पीछे का देखेंगे। देखो हमारा निशान भी लगे हुए हैं, यहाँ से हम ऐसे देख लेंगे, बराबर ही है हमारा। जहाँ हमने कट लगाया था वहाँ से स्टार्ट करेंगे, ऐसे देख लेके जाएंगे हम बराबर करते हुए। अब यहाँ से हम सिलाई स्टार्ट कर देंगे। चाहे हमारा थोड़ा सा ज़्यादा है, चाहे हमारा थोड़ा सा कम है, हमें सिलाई यहीं से स्टार्ट करनी है। बीच का बीच में ही आना चाहिए और नीचे कपड़े को ध्यान से रखें, नहीं तो चुन्नटें पड़ जाती हैं। बराबर करते हुए हम सिलेंगे और बीच में ये लूप लगाएंगे अंदर की साइड से। ये पीछे की साइड कर देंगे हम, जो सिलाई वाला है पीछे पल्ले की साइड आना चाहिए हमारा। ऐसे हम बराबर कर लेंगे इन्हें। देखो हमारा लग गया है। यहाँ पे हम दो तीन सिलाई कर देंगे, आप चाहें तो करनी ही चाहिए, निकल जाएगा नहीं, बाद में कर सकते हैं आप लोग। मैं भी बाद में करूँगी डबल सिलाई। ये हमारी बाजू लग गई, कितनी सफाई से लगी देखो।
अभी हम दूसरी बाजू भी लगा लेंगे और इसकी फिर फिटिंग लगाएंगे। जहाँ जहाँ हमारे निशान लगे हुए हैं, निशान पे निशान रखकर फिटिंग लगा लेंगे हम। आप फिटिंग पर दो तीन निशान सिलाई चला लें, थोड़ी थोड़ी जगह छोड़कर, जिससे कि आप मोटे पतले होते रहें तो वो काम देगा, इसीलिए मार्जिन रखा जाता है। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसे अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे ताकि हमें इंटरलॉक की ज़रूरत ना पड़े। ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी कर लेंगे। ये हमारे सिल गए इन दोनों साइडों से, बाजू भी लग गई हमारी। अब हम नीचे से फोल्ड करेंगे। नीचे हम मोटी सिलाई लगाएंगे, टाँके चौड़े लगाएंगे, क्योंकि हमें ये निकालना भी है धागा, तुरपाई करेंगे हम नीचे। ऐसे सिलाई करने से क्या है, आपका इजी सिलाई तुरपाई हो जाता है।
हम निशान लगा लेंगे। देख करके हमारा बीच वाला हिस्सा कितना आ रहा है, जिससे कि हमारे दोनों पल्ले बराबर रहें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल subscribe करें। हम आगे कटोरी ब्लाउज़ बनाएंगे अगली वीडियो में। और यहाँ पे हम हुक काज बटन कर लेंगे, तुरपाई कर लेंगे इधर। तुरपाई की वीडियो में बता चुकी हूँ आपको, हुक और काज की वीडियो मैं दूसरी लाऊंगी। ये बैक हमारा बहुत ही प्यारा लग रहा है, पहनने के बाद ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि एकदम खिल के आएगा।